Hi everybody, welcome to Study In-Depth. Jharkhand TET 2024 जो अभी आया है, इसका फॉर्म भी फिलअप स्टार्ट हो गया है। आप जान रहे हैं ट्वेंटी थर्ड जुलाई से फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो चुका था और ये जो लास्ट चलेगा आपका ट्वेंटी टू अगस्त तक है और लास्ट पेमेंट डेट भी यही है। तो आप जल्द से जल्द फॉर्म को फिलअप कर लीजिए। लेकिन ऐसे में क्या है ना कि बहुत बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं कि उनका सिलेबस क्या है प्लस में, और सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्या है कि उनके साथ जो एन आई ओ एस से डीलेट किए हुए तो वो भी कन्फ्यूज़न में है क्या हमको फॉर्म भरना चाहिए या नहीं भरना चाहिए। तो इस वीडियो में आपको ये चीज़ पता चल जाएगा कि आपको फॉर्म फिलअप करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो ऐसे आपके लिए यहाँ पे पॉजिटिव ही न्यूज़ है, आप निगेटिव न्यूज़ नहीं है। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर चैनल पर न्यू होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरह का अपडेट आपको हमेशा मिलते रहेगा। जो भी अपडेट होगा एन आई ओ एस से रिगार्डिंग आपको अपडेट दिया जाएगा और झारखंड टेट से रिगार्डिंग सारा अपडेट आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो वीडियो के साथ आप बने रहिए। तो देखिए, हम लोग जान रहे थे कि N I O S D El Ed जो हमारा है, ऐसे सभी लोग बोल रहे हैं कि ये 18 मंथ्स का है, है ना। तो ऐसे देखा जाए तो ये 18 मंथ्स का भी है, क्योंकि इसमें अगर प्लस सिक्स ईयर्स हम लोग ऐड कर देते हैं, सिक्स मंथ ऐड कर देते हैं, तो सिक्स मंथ का जो स्कूल इंटर्नशिप होता है वो होता है। तो दोनों को ऐड करते हैं तो 24 मंथ्स का, तो ये हमारा टू ईयर्स का ही डिग्री है, है ना, टू इयर्स का ही डिग्री है। बट क्या आपको फॉर्म को फिलअप करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? और JTET आप जानो कि JTET जो होता है ये पहले हमारा 2012 में आया था, फिर 2016 में, और अभी आया है। तो इतना ईयर्स का गैपिंग है, आप देख रहे हो इतना ईयर्स का गैपिंग है। तो इस बीच में ऐसे बच्चे क्या है कि कंफ्यूज्ड हैं कि क्या जो नेक्स्ट JTET होगा उसमें भी इतना गैप होगा, बहुत बच्चे का एज भी चला जाएगा, ठीक है ना। तो आपको यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? देखो मेरी, मेरे सजेशंस के हिसाब से आप फॉर्म को फिलअप कर दीजिए, ठीक है। और जब आप फॉर्म को फिलअप कर दें तो उसके लिए आपको study material चाहिए, ठीक है। आपको पढ़ना चाहिए कि किस मतलब कैसे आप पढ़ेंगे ताकि JTET को आपको क्वालिफाइड करना है। JTET आपके लिए आप जान रहे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये एक हर एक साल नहीं होती है और ये होती है तो छः सात साल के बाद आता है। आप देख रहे हो 2016 के बाद अभी 2024 में आई है, इतना ईयर्स का गैपिंग है। तो ऐसे में आपको JTET एनी हाउ क्वालिफाइड करना है, कहीं से भी कुछ भी मिले आपको पढ़ कर क्वालिफाइड करना है। तो उसके लिए हम बात करने वाले हैं झारखंड टेट का बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है और ये बुक आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट करेगा। इसके, इस बुक के थ्रू आप जाएंगे तो आपका 100% आप क्वालिफाइड कर जाओगे और अच्छा स्कोरिंग भी कर सकते हो। इसके, इस बुक में है कि आपका प्रैक्टिस सेट भी आता है और आप इसके थ्रू पढ़ भी सकते हो। तो दोनों बुक के बारे में हम बताएंगे। चलिए हम पीडीएफ के थ्रू इसको देखकर और समझते हैं। है JHTET का वन टू फाइव के लिए संपूर्ण स्टडी गाइड, आप इसको लेकर अच्छा स्कोरिंग कर सकते हो। इसमें टू सॉल्व पेपर दिया गया है, आप देख सकते हो यहाँ पे 2016 का, और ये इसमें टोटल एमसीक्यूज है, इसके थ्रू आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। प्लस में प्लस में चाइल्ड डेवलपमेंट सीडीपी के लिए आप देख सकते हो कि इसमें टोटल एक्सप्लेनेशन के साथ यहाँ पे दिया गया है, टोटल चीज़ को कवर किया गया है अच्छे से। आप इसको पूरी तरह से पढ़ते हो तो आपका अच्छा स्कोर हो जाएगा सीडीपी में। थर्टी आउट ऑफ थर्टी आप यहाँ पे स्कोर कर सकते हो। इसके कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं है कि जिसमें इसमें नहीं दिया हुआ है। प्लस में इसका लास्ट में आप देखोगे तो एमसीक्यूज भी दिए गए।
और ये सब उसी के बेस्ट पे है। कब 2016 में 2011 में जो भी हुए थे, कहीं अदर टेट, यूपी टेट सभी का यहाँ पे दिया गया है। उससे रिगार्डिंग आपके क्वेश्चंस है, आप इसको देखकर अच्छा मार्क्स स्कोर कर सकते हो, प्लस में इसका एक्सप्लेनेशन भी है। साथ ही साथ इसका आप देखोगे तो प्रैक्टिस सेट भी आता है और इस प्रैक्टिस सेट के थ्रू भी आप अच्छा स्कोर कर सकते हो। पहले आप उसको पढ़ो, उसके बाद इस बुक को ले लो प्रैक्टिस सेट, और प्रैक्टिस सेट के थ्रू आप प्रैक्टिस कीजिए ताकि आपका मार्क्स अच्छा आ सके। और ये जो है आपका बुक कहाँ पे अवेलेबल होगा, FLIPKART पे, AMAZON पे, स्नैपडील, जियो मार्ट और मीशो पे अवेलेबल है। आप यहाँ से ऑर्डर कर सकते हो, लिंक आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ होगा, आप वहाँ जाइए और उससे परचेज कीजिए। और इसको लेट मत कीजिए क्योंकि JTET हमारा कितना साल बाद आया है, इसको आप अच्छे से स्कोर करके अच्छा आप क्वालिफाइड हो जाइए। इस बुक को परचेज करने के लिए आप FLIPKART, AMAZON, Snapdeal, Jio Mart और मीशो के थ्रू जाइएगा तो आप परचेज कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ होगा। ये बुक आपके लिए बेस्ट है, आप इस बुक के थ्रू जाइए, 100% आप क्वालिफाइड कर जाओगे। तो देखिए यहाँ पे हम बात कर रहे थे डीएलएड के बारे में। तो डीएलएड एक्चुअल में आप देखोगे तो 18 मंथ का ही हुआ था, और 18 मंथ हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि 6 मंथ का आपका इंटर्नशिप था, स्कूल इंटर्नशिप। तो स्कूल इंटर्नशिप जब हम बीएड या डीएड करते हैं तो उसमें स्कूल इंटर्नशिप होते हैं। तो ऑलरेडी ये डीएलएड उन्हीं लोग के लिए किया गया जो ऑलरेडी स्कूल में पढ़ा रहे थे, ठीक है। एनआईओएस जो अनट्रेंड टीचर को ट्रेंड करना था, तो एक्चुअली जब वो स्कूल में पढ़ा रहे तो उनका इंटर्नशिप तो ऑलरेडी हो चुका हो गया था उसी के थ्रू, तो उनके लिए इंटर्नशिप नहीं था, इसीलिए इसको 18 मंथ में ही करवा दिया गया था। तो ये दो, दोनों मिलाकर आप देखोगे तो 2 ईयर्स का ही है। तो ये इसीलिए हम इसको कह सकते हैं कि ये डिग्री वैलिड है, आज ना कल आपका ये डिग्री वैलिड होगा ही होगा, वैलिड करना ही होगा। इसलिए आप सिंपली क्या कीजिए कि JTET का फॉर्म भर दीजिए। अगर JTET का नहीं फॉर्म भरते हैं तो आप आगे चल के आपको मे बी पछताएंगे भी कि हम फॉर्म नहीं फिलअप किए थे, ये वैलिड भी हो गया, फिर मतलब कुछ भी हो सकता है। आप जान रहे हो ना झारखंड के बारे में, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है। तो आप इसके लिए वेट मत कीजिए कि 1500 फी लग रहे हैं या 1300, तो आप ये पैसा मत देखिए, आप सिंपली इसको अप्लाई कर दीजिए क्योंकि आपका एज भी निकल रहा होगा और उसके बाद फिर बहुत साल बाद भी आएगा। अब हम लोग कह नहीं सकते हैं कि कब आएगा क्या आएगा, तो ये आपका चांस मिला है, आप इसको मिस मत कीजिए, आप जाकर फिल कर दीजिए फॉर्म को, बिना सोचे फिल कीजिए। आप ये मत सोचिए कि मेरा पैसा वेस्ट हो रहा है, ये कुछ नहीं वेस्ट नहीं होगा, आपका कहीं ना कहीं ये बेनिफिट करेगा ही करेगा। तो I hope कि आपको इस वीडियो में लगभग सजेशन जो भी आप सोच रहे होंगे क्लियर हो गया होगा। आप जाकर फ्रीली माइंड से आप ये फॉर्म को फिलअप कर दीजिए। सो, अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक सब्सक्राइब आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिएगा और बुक्स को आप ज़रूर परचेज कीजिए ताकि आप अच्छा से अच्छा स्कोर कर पाएँ। Bye, take care everyone.